जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और हम लोग आज फिर से पढ़ने वाले हैं दोस्तों गणित को छुट्टियों में हल करने वाला ट्रिक। दोस्तों मैं इसमें वीडियो में जो कुछ गणित के क्वेश्चन है उसको बताऊंगा पूरी डिटेल तरीके से। और दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन जो आएगा दोस्तों उसे हल करने के लिए आपको मात्र पंद्रह से पच्चीस सेकंड का समय लगेगा दोस्तों। तो मैं इसको समझा रहा हूँ तो ज़्यादा समय लगेगा, आप उसे समझ जाओगे दोस्तों और बार बार प्रैक्टिस करोगे तो मात्र पंद्रह से पच्चीस सेकंड में उसे हल कर लोगे। और दोस्तों ऐसा क्वेश्चन जो देखने में ही कठिन लगता है वो आप आसानी से हल करना सीख जाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो पर बने रहिए, बिना स्किप किए हुए पूरा अंत तक देखिए। दोस्तों इसके अलावा मैंने टीईटी के दोस्तों बहुत सारे question paper है, गणित के संबंधित है और OLd question paper है। साथ ही साथ दोस्तों सिलेबस जो है कक्षा एक से कक्षा पाँच के लिए और कक्षा छः से लेकर कक्षा आठ मतलब वर्ग दो के लिए और वर्ग तीन के लिए सिलेबस को नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दे रखा है, वहाँ पर से आप उन जाकर उन सभी सिलेबस को आसानी से देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों मैंने OLd question paper जो टीईटी का लिया गया है वो 2014 का, 2011 का और 2017 का, मैंने वो उसका सॉल्वर्ड पेपर जो है उसका वीडियो बना दिया है और नीचे आप लिंक देख सकते हो, वहाँ पास जाके उन सभी वीडियो को आप आसानी से वॉच कर सकते हो। और दोस्तों पूरा एनालिसिस करके मैं पूरी डिटेल तरीके से आपको समझाने की कोशिश किया हूँ, आप उसे ज़रूर देखिए। तो दोस्तों अभी तक मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल जैसे ही आएगा उसे भी क्लिक कर दें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो दोस्तों इस तरह मेरे चैनल पर बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा गणित का ये पार्ट। तो दोस्तों गणित का बहुत सारा वीडियो मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूँ इसी तरह का ट्रिक, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, वहाँ पर आप जाके उसे ज़रूर देखें।
तो दोस्तों इसमें जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों उसको पहले देख लेते हैं। उसके में क्वेश्चन क्या है मैं एक बार पढ़ के बता देता हूँ। यदि ए बटा बी बराबर सात बटे नौ और बी बटे सी बराबर तीन बटे पाँच है तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात करना है। दोस्तों हमें किसका आंसर निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी का। दोस्तों ये क्वेश्चन क्या दिख रहा है, देखने में एकदम भयावह एकदम कठिन जैसा लग रहा है। अगर इसको हम बनाएंगे तो लगभग पाँच से छः मिनट आपको ऐसे ही निकल जाएगा। लेकिन हमें इसको कैसे बनाना है दोस्तों, इसे हमें क्या करना है, ऑप्शन जो दिया है उससे हमें क्या करना है, उसको उसमें पुट करके देखना है और उत्तर को मिलाना है। तो इसे क्या कहा जाता है, गो टू आंसर मेथड कहा जाता है। तो दोस्तों इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जो ऑप्शन ए दिख रहा है उसमें क्या दिया है, सात अनुपात नौ अनुपात पंद्रह, इसको पुट करके देखेंगे जो क्वेश्चन बोल रहा है उसमें ए अनुपात बी बराबर सात अनुपात नौ। दोस्तों इसमें जो पहला दिख रहा है वो क्या है, ए है, और जो दूसरा दिख रहा है वो बी है, और जो तीसरा दिख रहा है दोस्तों वो है सी है। तो दोस्तों इसमें क्या करेंगे, ए अनुपात बी करके देखते हैं। तो ऑप्शन ए को सॉल्व कर रहे हैं दोस्तों। अभी इसमें क्या करेंगे, ए अनुपात बी क्या हो रहा है, ए बटे बी बराबर क्या होगा दोस्तों, इसमें सात बटे नौ आ रहा है। तो क्या हो जाएगा, ये क्वेश्चन को क्या कर रहा है, ये पॉइंट को सेटिस्फाई कर रहा है। अब दूसरा क्या दी बोल रहा है, बी अनु बी बटे सी बराबर तीन बटे पाँच। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, अब क्या करेंगे, बी बटा सी बराबर नौ बटे पंद्रह। तो क्या करो दोस्तों, इसमें तीन बटे पाँच आ रहा है तो क्या करेंगे, इसको कटा लेते हैं दोस्तों। क्या हो जाएगा, ये दोनों तीन से कटेगा तो क्या होगा, तीन तिया नौ, तीन पंचे पंद्रह। तो दोस्तों इसका अनुपात क्या हो रहा है, तीन अनुपात पाँच, मतलब तीन बटे पाँच क्या हो रहा है, इसका आंसर आ रहा है। तो किसका अनुपात के बराबर दोस्तों, नौ अनुपात पंद्रह के। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा, इस ये ऑप्शन जो है सेटिस्फाई हो रहा है। दोस्तों अब दूसरे ऑप्शन को इसमें करके देखते हैं। तो, तो इसमें दूसरे ऑप्शन को जब करके देखेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पहला ए बटे बी बराबर सात बटे नौ। तो ए बटा बी बराबर क्या हो जाएगा, सात बटे नौ तो आ रहा है, लेकिन क्या हो जाएगा, जो बी बटे सी है वो क्या हो जाएगा, तीन बटे पाँच आएगा क्या, तो इसे हम नौ बटे पाँच इस तरह लिखेंगे, क्या हो जाएगा ये बी बटे सी। तो ये क्या हो जाएगा, नौ बटे पाँच क्या कटेगा क्या, नहीं कटेगा। तो दोस्तों ये बी ऑप्शन जो है पूरी तरह से गलत हो जाएगा। अब जो है तीसरा ऑप्शन को देखते हैं दोस्तों। तीसरा ऑप्शन जो दिया हुआ है इसमें क्या दिया है, इक्कीस अनुपात पैंतीस। तो क्या करेंगे, इक्कीस अनुपात पैंतीस ये कटेगा क्या दोस्तों, तो ये बिल्कुल भी नहीं कटेगा, ये एक दूसरे से नहीं कटेगा। उसी तरह तो क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन सी है वो भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा दोस्तों। अब ऑप्शन डी को देखते हैं। ऑप्शन डी में क्या है, सात अनुपात तीन, तो ए ये ए है और दूसरा क्या है, बी है। तो क्या हो जाएगा, ए बटे बी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सात बटे तीन। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया है ए बटे बी बराबर क्या है, सात बटे नौ। तो ये सात बटे नौ यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्या, नहीं दिखाई दे रहा है। तो क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन डी है वो भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, और बी ऑप्शन भी गलत है। तो, तो इस तरह दोस्तों आप इस आसानी से गो टू आंसर के जो मेथड है उससे आप आसानी से इसका आंसर निकाल लोगे। आई होप दोस्तों ये, ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पास क्या करना है, ए अनुपात बी है उसको क्या करना है, ऑप्शन में आपको देखना है कि वो ए अनुपात की बी के रूप में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ए अनुपात बी मतलब क्या हो जाएगा, ए बटे बी मतलब सात बटे नौ, तो सात अनुपात नौ मतलब क्या हो रहा है, ये आ रहा है। और दूसरा क्या दिया है, बी बटे सी मतलब तीन बटे पाँच यहाँ पास आना चाहिए। तो क्या है, ये बी है मतलब ये ऑप्शन नौ जो है बी है और ये पंद्रह जो है क्या है, सी है। तो नौ बट्टे पंद्रह हो जाएगा, तो इसको कटाएंगे जब दोस्तों तो क्या हो जाएगा, तीन पंचे पंद्रह और इस तरह क्या हो जाएगा, और तीन तिया नौ, तो क्या हो जाएगा, तीन बटे पाँच ही आ रहा है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरह आप ये आसानी से बना सकते हो। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कुछ उसी प्रकार का है। इसमें दिया है प्रश्न दूसरा, ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए दोस्तों, ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार और सी अनुपात बी बराबर क्या दिया है, पाँच अनुपात चार, और साथ ही साथ दोस्तों सी अनुपात जो डी है बराबर दस अनुपात नौ दिया हुआ है। तो हमें क्या आंसर निकालना है दोस्तों, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, इसका मान क्या होगा। तो दोस्तों ऑप्शन में दिया हुआ है, पहला जो ऑप्शन दिख रहा है वो क्या है, ये इसमें ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है दोस्तों। तो इस तरह हम इसका अनुपात निकालेंगे। तो दोस्तों इसमें जब अनुपात हम लोग इसमें निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, जो ए अनुपात बी क्या दिया हुआ है, तीन अनुपात चार। तो पहला ऑप्शन जो है उसमें देख लेते हैं जो आठ अनुपात छः है। तो पहला क्या हो जाएगा, ए अनुपात बी बराबर क्या लेंगे, आठ अनुपात छः। तो दोस्तों ये कट रहा है, किससे कट रहा है, तीन से तीन अनुपात, मतलब जो है तीन अनुपात चार के फॉर्म में ये आएगा क्या, तीन अनुपात चार के फॉर्म में ये बिल्कुल भी नहीं आएगा दोस्तों। तो क्या करेंगे अब, तो ये मतलब ये यहीं से समझ आ गया ना कि ये जो ऑप्शन जो दिया हुआ है ए वो क्या है, पूरी तरह से गलत है दोस्तों। तो तो दोस्तों उसी तरह हम क्या करेंगे, अब जो दूसरा ऑप्शन है उसको हल करके देखते हैं। तो पहला क्या बोल रहा है, ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार। तो यहाँ पास ए अनुपात बी क्या दिया है, आठ अनुपात छः। जब इसको दोस्तों आठ अनुपात छः को हम लोग इसको सरलतम रूप में जब इसको काटने की कोशिश करेंगे, मतलब आठ बटे जो है छः को इसको काटेंगे तो क्या हो जाएगा, दो चौक आठ और दो तिया छः, तो यह क्या हो जाएगा, चार अनुपात तीन में आता है, जस्ट उल्टा आ रहा है। तो ये भी क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। अगला जो ऑप्शन है दोस्तों उसको देख लेते हैं। अगला ऑप्शन है दोस्तों छः अनुपात आठ जो है वो किसका है, तो जो छः है वो क्या है, ए है, और जो बी है तो वो दोस्तों वो क्या है, आठ है। तो इसको कटा के देख लेते हैं क्या हो जाएगा, दो तिया छः और क्या हो जाएगा, दो चौक आठ। तो दोस्तों ए का मान जो हमें, ए का जो मान मिला है दोस्तों वो क्या हो जाएगा, तीन है, और बी का जो मान मिला है दोस्तों वो क्या है, चार। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, ये पुट हो रहा है। तो दोस्तों क्या करेंगे अब इसमें जो दूसरा क्वेश्चन पॉइंट क्या बोल रहा है, सी अनुपात बी बराबर, दोस्तों इसमें ध्यान रखिए बी अनुपात सी नहीं बोला गया है, क्या बोला गया है, सी अनुपात बी। तो दोस्तों इसमें सी अनुपात बी जो दिया हुआ है तो पाँच अनुपात चार आना चाहिए। तो इसमें सी कौन सा है, दस है, तो दस लिख देते हैं, और जो बी का मान दिया हुआ है आठ, तो बटे आठ। तो हमें क्या लाना है इसमें, पाँच अनुपात चार, मतलब पाँच बटे चार लाना है। तो ये आएगा क्या, क्या हो जाएगा, दो पंच दस और दो चौक आठ। तो इस तरह दोस्तों ये पाँच बटे चार क्या हो रहा है इसमें आ रहा है, मतलब पाँच अनुपात चार आ रहा है। तो मतलब ये जो है सी अनुपात जो बी है वो क्या कर रहा है इसमें सेटिस्फाई कर रहा है। अगला पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों, इसमें जो दिया हुआ है क्या दिया हुआ है इसमें, सी अनुपात डी बराबर दस अनुपात नौ, मतलब सी अनुपात जो डी दिया हुआ है वो दस अनुपात नौ आना चाहिए। तो इसमें क्या दिया है, सी का मान क्या है दस, और जो है डी का मान दिया हुआ है नौ, तो ये ऑप्शन में भी दिया है दस अनुपात नौ, तो इसमें हल हल करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो क्या है ऑलरेडी ये दिख रहा है। तो दोस्तों इस तरह से ऑप्शन जो है सी ए अनुपात बी और सी अनुपात बी और सी अनुपात डी को क्या कर रहा है, पूरी तरह से संतुष्ट कर रहा है दोस्तों। इस तरह क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगर दोस्तों हम ऑप्शन डी को भी अगर हल करने की कोशिश करें तो क्या हो जाएगा, इसमें और सही ऑप्शन जो है नहीं आएगा दोस्तों। तो ये भी क्या हो जाएगा, उसी तरह आप हल करके इसे आप देखिए, उसमें क्या हो जाएगा, सही आंसर इसमें नहीं आएगा दोस्तों। तो इस तरह ये आसानी सा क्वेश्चन है दोस्तों। अगर इसमें क्या बोलेगा, अगर आपको ए अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात ई अनुपात एफ अगर अगर इसमें पूछा जा गया दोस्तों अनंत तक, मतलब अनंत तो नहीं लेकिन क्या है एक सीमित समय, सीमित लिमिट तक अगर पूछा जाए तो आप उसे आसानी से बना सकते हो। किससे, गो टू आंसर जो है मेथड है उससे। तो इस क्या हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर तीन, जो अधिकतर पूछा जाता है दोस्तों, जिसे क्वेश्चन आप जो आसानी से बनता है लेकिन आप उसे कठिन है करके छोड़ देते हो। तो क्वेश्चन जो थ्री है दोस्तों वो लाभ हानि से संबंधित है। प्रश्न एक बार पढ़ लेता हूँ दोस्तों। एक पंखे को बारह सौ रुपये में बेचकर संजय दो सौ रुपये की हानि करता है। दोस्तों एक पंखा है, फैन को क्या कर देता है वो बारह सौ रुपये में बेच देता है अपने किसी भी व्यक्ति को। तो अगर वो बारह सौ रुपये में बेचता है तो दोस्तों उसको कितना रुपए की हानि होता है, दो सौ रुपये की हानि होता है। तो प्रश्न ये पूछ रहा है दोस्तों कि कितने में बेचने से उसे दस प्रतिशत का लाभ होगा। तो अगर वो क्या करेगा, बिना हानि के दस प्रतिशत लाभ लेकर वो बेचना चाहता है तो उस पंखे को वो कितने में बेचेगा कि उसे कितना हो, दस प्रतिशत का लाभ हो। तो चलिए इसे हल करके देखते हैं। तो दोस्तों वो क्या कर रहा है, पंखे को बारह सौ रुपये में बेच रहा है और कितने की हानि हो रहा है, वो उसे दो सौ रुपये की। मतलब क्या करेंगे, बारह सौ में क्या करेंगे, दो सौ को जोड़ देंगे। तो क्या करेंगे दोस्तों, बारह सौ में क्या करेंगे, जो दो सौ को जोड़ देंगे तो जो सही उत्तर है क्या आएगा इसमें, एग्जैक्ट अभी नहीं निकला है, तो इसमें जो जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें चौदह सौ आएगा। तो दोस्तों चौदह सौ क्या है, चौदह सौ जो है दोस्तों उसका जो है आ, बिना लाभ और हानि का क्या है, एक्चुअल रेट है। तो क्या है चौदह सौ उसका क्या है, एक्चुअल रेट। अब चौदह सौ में क्या करना है, उसको दस प्रतिशत लाभ कमाना है। तो चौदह सौ का दस प्रतिशत, तो चौदह का दस प्रतिशत मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, अगर हम बात करें किसका, अब कैसे लिखेंगे इसको, चौदह सौ का दस प्रतिशत है ना दोस्तों। तो द, क्या हो जाएगा, यहाँ पास का का मतलब क्या होता है गुणा, और प्रतिशत का मतलब क्या होता है बटे सौ। तो दोस्तों इसको कैसे लिखोगे आप, चौदह सौ गुणा इसका दस प्रतिशत, तो दस बटे सौ। तो अब क्या करना है, इसको कटा देना है, इसका एक जीरो और नीचे का दोस्तों दूसरा जीरो, और ऊपर का भी एक जीरो और नीचे का ऊपर का ही दूसरा जीरो। तो यहाँ पास आया कितना दोस्तों, जो चौदह सौ जो आया था उसका दस प्रतिशत कितना कितना होगा, एक सौ चालीस रुपये। तो एक सौ चालीस रुपये क्या करेंगे, उसमें ऐड कर देंगे दोस्तों। तो ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, उसका दस प्रतिशत जो है उसमें जुड़ जाएगा। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अब इसमें क्या करेंगे, आप जो है इसमें जोड़ देते हैं दस प्रतिशत को, इसमें जो है चौदह सौ उसमें कितना जोड़ना है, एक सौ चालीस रुपये हम इसमें जोड़ देते हैं। तो क्या हो जाएगा, जीरो का जीरो, चार का चार, चार और एक पाँच और एक का एक, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये क्या हो जाएगा उसको, अगर उतने में वो अगर बेचता है तब उसको क्या मिलेगा, दस रुपये का लाभ उसे मिलेगा दोस्तों। तो इसमें जो सही ऑप्शन कहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, एक हज़ार पाँच सौ चालीस। तो एक हज़ार पाँच सौ चालीस आपको डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा होगा। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन क्या है, सरल है, अगर आप इसे थोड़ा सा और दिमाग लगाएंगे तो इससे भी थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन को भी आप आसानी से बना सकते हो। दोस्तों इस तरह के मैं वीडियो और लाता रहूँगा। अगर आपको मैथ्स में कुछ प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये वीडियो आपको तो कैसा लगा दोस्तों, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों पर Whatsapp ग्रुप में, Facebook में, इंस्टाग्राम में, जितने भी सोशल मीडिया है वहाँ पास इसे शेयर ज़रूर करें। दोस्तों मेरे इस वीडियो के बारे में कुछ भी कहना है, अगर कुछ मैथ्स संबंधित कुछ ट्रिक आपको जानना है, अगर कुछ और समझ नहीं आता टॉपिक को कमेंट करके ज़रूर बताएं, उस पर मैं वीडियो बना के आपको ज़रूर समझाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को दोस्तों ज़रूर ऑन करें, ताकि मेरे द्वारा इस तरह का जब वीडियो लाता हूँ तो आप उसे आसानी से वॉच कर सकेंगे दोस्तों बिना किसी रुकावट के। इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा देखिए, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.